रिष्टेदार वो लोग जिने तुमारे घर आने का बस एक छोटा सा बहाना चाहिए तुम दुफैर में अपनी प्यारी मीठी नीन लेने जाहिरे होते हो की अरे बेटा मैं थोड़ा पास में ही आया था तो सोचा तुमारे घर आ जाता हूँ पर मैं तो जंगलों में रहता हूँ जंगलों में क्या करने आयते कही मेरा घर तो जलाने नहीं आयते जैसे तुमने मेरा फ्यूचर जलाया मेरे घर वालों को मुझे ही इंजिरिरिंग करवाने का बोल के रिष्टेदारों की पासने एक भahut भयानक शक्ती है ये तुम्हारे मम्मी पापा का दिमाग चेंज कर सकते हैं बच्चा बोल रहा था कि क्रिकेटर बनना है तो हमने सोचे चलो क्रिकेट अकेडमी जॉइन करवा देती है क्रिकेट अकेडमी जॉइन करवा देती है मैं हूँ एक जादूई पेड क्या हम ये पेड का रोल हटा सकते है वैसे भी ये नाटक खरगोश और नेवले की जुगलबंदी के बारे में है और क्या मुझे कोई बताएगा इदर असली नेवला किसने छोड़ा अब हमारी फैमली में एक रिष्टेदार ऐसा होता ही है जिसे नब हो जोर से ज्यान देने के आदत होती है इसे लगता है कि पूरे भ्रह्मान का ज्यान ना इसके पास ही है और इनका मन पशन डिंदा काम होता है लोगों को अड़वाइस देना अब करियर चुनते समेविना ये लोग अपनी टांब अच्छे से अड़ाएंगे पापा मुझे गेम बनाने वाला बनना है अरे बेटा जिंदगी एक पूरा गेम ही तो है भाईसाब आप इसको बनाओ डाक्टर बहुत स्कॉप है मतलब इसकी मा का मुझे में रजनी गंद़ा और कदमों में दुनिया नहीं पापा टोक्टर चुनी पापा इती पढही छिम से तो मजदूर बन्हाओं में लेकिं डॉक्टर पे मुव मेरजनी गंदा कदमों में दुनिया इस वीडियो के स्कृप्ट लिखने वाले को तो चपलों से मार देना चाहिए तुम्हें पता ही रिष्टे दारों की नजरना अपने बच्चे से जादा दुसरे के बच्चे पे होती है कल को अगर कोई कांड भी कर दोगे ना तो एक बार को पुलिस को नहीं पता चलेगा लेकिन इन्हे जरूर पता चलेगा अरे ओफिसर मेरी दादी जूट बोल रही है मैंने उनकी बद्दी सीसी पेट नहीं खुजाई मिस्टर आयू यू आर अंडर अरेस्ट लेकिन आपके पास तो मेरी खिलाफ कोई सबूत ही नहीं था हाँ सबूत नहीं था लेकिन अब है मिलो तुमारे फूफ ऐसे इनने बिजली के खंबे पे चड़के तुमारी क्राइम करते हुए फोटोस घिची है हलाकि वो बात अलग एक हम्मे से नीच उतरते समय इनकी पैंट के साथ चड़ी भी फट गई लेकिन उसका टेंशन तुम मतलो पैंट और चड़ी दोनों सही सलामत दर जी के पास पहुच चुकी है वो सुबह तक राफू करके दे देगा शाम तक शाम तक और यह रही तुमारी फोटो गिरफतार कर लेजिए मुझे अब जब भी रिष्टिदार तुमारे घर आते हैं तुमारे मम्मी पापा तुम्हें उनसे बात चीत करने के लिए बोलते हैं और तुम्हें नहीं पता होता क्या बात करनी है इतनी आजीब सिच तेस एक दूसरी को देखके अब कुछ रिष्टिदार ना तुमारे सिधे घर आते हैं और तुम्हें तुमारे बचपन की अजीब से यादे बताने लग जाते हैं बिड़े तेको यादे एक बार मेरे तेको तेरी लंगोट की बल उठाके पंखे पे लटका दिया था और त एक बार तु खुले में मूत रहा था तो तेको एक बंदर ने आगे पकड़ लिया था इतनी बेकार यादे बताएंगे तुम्हें बचपन की और पता नी बटवे के कौन से कोने में इनकी पास वो फोटो भी रखी होती है ये देखो नुन्नी कीचलिती बंदर ने इसकी अ तुम्हारी सथ कभी ऐसा हुआ है तुम्हाराम से एक चड़ी में बैठे हो और जेल जेसे कटोरे में दाल चावल खारे हो ठंडी ठंडी हवा चल रही है और सब कुछ मस्त चल रहा है लेकिन एकदम से तुम्हारी घर पे दस रिष्टेदार आ जाते हैं अब जरा सोचो उस चड़ी पे दाल चावल खाते हुए बच्चे पर क्या भीत रही होगी तुम्हें वहां से भागने तक का मोका ने दिया जाएगा भाई पूरा दिमाग सुनने पड़ जाता है इतने सारे रिष्टेदारों के सामने ए छोटू अपने मालिक को बुलाना तो जय रहा ममा अच कुछ हुआ फट से ऑपरेशन भाई आदा रोबोट बना के रखा है दादा जी को उधर दादा जी का 150 वा जनम दिन बनाए जा रहा है है वो दादा जी बिचारा अपनी बैटरी के दोनों वायर पकड़ के बोल रहा है मार दो मुझे प्लेस कोई मार दो आप बीछे तुमा या सौ रुपे का करारा नोट हो पर सवाल यहां पर यह नहीं है सवाल यह है कि रिष्टेदारों किसाद इतनी मारा मारी की बाद क्या वो बीस रुपे का लुल्ली नोट काफी था या नहीं मुझे नहीं पता मुझे बस एक चीज पता है सब्सक्राइब करो चाहे तो यह 20 रुपे का लुल्ली नोट ले लो लेकिन सब्सक्राइब करो मेरी आखे तुम पी है करो अभी मेरे बच्चे गले कर दो यार यह क्या तुम्हारा बच्चा मेरे बच्चे से दोस्ती करेगा चले जाओ यहां से तुम्हारा बच्च सूरत बच्चा लेकर एएए वो वो जा जा रहा हूं बस चला ही गया यह मेरा सेकंड चैनल है और यह मेरा इंस्टेग्राम है तो यहां पे भी फॉलो सब्सक्राइब कर देना अब मुझे भी जाना है क्यूंकि मेरे बच्चे का पेट खराबे और कर दी उल्टी